नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि सिफी रोकसिम टैबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है, सिफिरोकसिम टेबलेट को कैसे लेना चाहिए और सिफिरोकसिम टेबलेट की वजह से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि सिफिरोकसिम टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में सिफिरोकसिम टेबलेट को लेना recommended नहीं होता है सफिरोक्सिम टेबलेट सेफलोसपोरिन ड्रग क्लास की एक एंटीबायोटिक दवा है सफिरोक्सिम टेबलेट का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है जैसे त्वचा पर कोई घाव या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर, फेफणों में इन्फेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इन्फेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर, और काननाक या गले में infection होने पर आपका Dr. Sifiroxin Tablet को लेने की सलाह दे सकता है. पेशाब में infection होने पर भी आपका Dr. Sifiroxin Tablet को लेने की सलाह दे सकता है. शरीर में infection होने पर आपको बुखार हो सकता है. इसलिए बुखार होने पर भी आपका डॉक्टर सिफिरोकसिम टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। फेफरो में इंफेक्शन होने पर खांसी हो सकती है। इसलिए खांसी को ठीक करने के लिए भी आपका डॉक्टर सिफीरोकसिम टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स हैं जिनमें आपका डॉक्टर सिफीरोकसिम टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। सिफिरोकसिम टैबलेट 250 mg वब 500 mg की strength में available है. दोस्तों कृपया वीडियो को लाइक करना नह भूलें. अब हम डिसकस करेंगे की सिफिरोकसिम टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है. सेफिरोकसिम टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सेफिरोकसिम 500 mg कैपसूर को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं लेकिन सिफिरोकसिम टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको सिफिरोकसिम टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना सिफिरोकसिम टैबलेट को नहीं लेना चाहिए आपको सिफिरोकसिम टैबलेट को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने सिफिरोकसिम टैबलेट को लेने की सलाह दी है। क्योंकि सिफिरोकसिम टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है। अब हम discuss करेंगे कि सिफी रोकसिम टेबलेट की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में सिफी रोकसिम टेबलेट की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसिंट व्यत्तियों में सिफिरोकसिम टैबलेट की वजह से कुछ सामानने साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं. जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बधजमी, वचा पर रैशेस, पेट में दर्द और दस्त हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे कि सिफिरोकसिम टैबलेट को लेते, समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, और किन कंडिशन्स में सिफिरोकसिम टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है। सफिरोक्सिम टैबलेट वाईरल इन्फेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है। इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं को कभी लेना चाहिए। जब जरूरत हो, बार बार या बिना जरूरत के antibiotic दवाओं को लेने से antibiotic resistance हो सकता है। और antibiotic resistance होने पर वो antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और ऐसी स्थिति में infection को ठीक करने के लिए आपके डॉक्तर को दूसरी antibiotic दवा देनी पर सक्ती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए. क्योंकि लिवर और किड्नी की बीमारी से पीडित व्यक्तियों में सिर्फिरोकसिम टैबलेट की डोज घटानी पर सकती है. अगर किसी व्यक्ति को सिफिरोकसिन टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रीडेन से एलर्जी है, तो ऐसे व्यक्तियों को सिफिरोकसिन टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं सिफी रोकसिन टैबलेट को ले सकती है या नहीं वैसे सिफी रोकसिन टैबलेट pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है लेकिन प्रेगनिंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर सिफी रोकसिम टैबलेट को लेने की सलाह तभी देते हैं, जब सिफी रोकसिम टैबलेट का देना बहुत ही जरूरी हो, इसलिए प्रेगनिंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सिफी र को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सिर्फी रोकसिम टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं